जो इस समय हमारे सामने आ रही है वो ये की गलवान घाटी में जो भारत और चीन की सेनाओं की बीच टकरा हुआ था वहाँ पर 20 भारतिये सैनिक शहीद हुए हैं अब तक जो खबर हमारे सामने थी वो तीम की खबर थी लेकिन 20 भारतिय सैनिक चहीद हुए हैं सूत्रों के हिसाब से ये खबर हमारे सामने आ रही है और ये वाकई बहुत दुखद भी है और उसके साथ ही एक समूचे देश में उस गुस्से को भर रही है कि आखर जब चीन के साथ हम बाचीत कर रहे थे तो उसे इस तरह की धोखेवाजी की जरूरत क्या थी कि उसने एक छोटी भारतिय टुगडी को घेर कर इस तरीके का आत्रमण किया है भारत और चीन की सीमा पर गोली कभी नहीं चलती है लेकिन जिस तरह की ये बारदात है जिस तरह की हतियारों का पत्थरों का डंडों का नुकीली कीले तारे लगे हुए डंडों का इस्तमाल चीन ने किया है उसकी मंशा पर बहुत बड़ा सवाल उड़ जाता है हमारे साथ पूर्ध थल सेना ध्यक्ष जनल वीपी मलिक जुड़े हुए हैं और उन्होंने साफ तोर पर ये कहा है कि आज का भारत और आज की भारतिय सेना पूरी तरीके से सक्षम है इस तरह की चीजों का जवाब देने के लिए लेकिन इस समय हमें सैयम से भी देखना होगा और देखना होगा कि सरकार पूट नीती अदलीती सारी चीजों को देखते हुए सेन ये नीती से क्या अपेक्षा करती है हम उनसे बाचीत अपनी जारी रखे हूं से पहले हमारे समधाता मंजीत सिंग नेगी इस समय हमारे साथ जुड़ गए हैं मंजीत ये वाकई एक ऐसा जटका है, एक ऐसा सदमा है, एक ऐसी खबर है, एक ऐसा आक्रोश होगा पूरे हिंदुस्तान का कि 20 भारतिये सेनिक हमने गवा दिये स्वेताब थोड़ी देर बाद सेना की तरब से आधिकारी तोर पर इस बात की पुष्टी भी होने वाली है, लेकिन ये खबरें लगाता सुभह से आ रही थी कि काफी बड़ी संक्या में महारे सनी घायल हुए हैं, हाला कि चीन को भी काफी ज्यादा चीनी सेने को नुक्सा इसका खामयाज भूगता पड़ा है, उनकी भी काफी कजल्टीज हुए हैं, नंबर भी मालूम नहीं है, लेकिन भारत का जहां तक नुक्सान का मामला है, इस बात की क्योंकि चीन ने एक तैयारी के साथ इस हमले को अंजाम दिया, एक साज़िश के तरह से हमले को अंजाम यह क्योंकि एक तरफ बाचीत की बात की जा रही थी, अलगलग पॉइंट्स पर लोकल कमांडर की बीच लगातार बाचीत चल रही, चीन खुद बाचीत को आगे बढ़ाने की बात कर रहा था, और उसी बाचीत के दौरान उन्होंने पीछे से काफी तैयारी की, जैसे के हम लगातार बताते जा रहे थे कि चीन ने अपने तरफ काफी बड़ी संक्या में और बड़े हतियारों के साथ अपने तैयारी की थी, और कल जब यह घटना हुई देर शाम को लोकल कमांडर की बाचीत हो रही थी, उस दौरान चीन की तरफ से कुछ हरकत हुई, उस हरकत को द दौरान एक तरह से यह पहला मामला है जब इतनी बड़ी संक्या में हमारे संक्या में हमारे संक्या में शहीद हुए हैं श्वेता मैं इस वक्त धार्चुला जो की चीन से लगने वाले दूसी सरथ है उत्राखंड वहां पर हूँ और आज पूरे यहां धार्चुला से लिकर लिपूले जहां पर भारते सेना की तरहाती है देर शाम जब मैं वापस लौट रहा था तो हलांकि यहां पर भी सेना अधार्चुला जो मेंटे है जो में चीन के मुकाबले में पिछले दिनों में जो मुंट हुआ हुआ है काफी अक्सा डिप्लाइमंट किया है तो एक तरह से आ क्रोस था है जो कुछ सेनिकों से मैंने बिना कैमरे की बात करने की कोशिश की उनका कहना था कि अब बहुत हो चुका है इसका जबाब मुहतोड जबाब दिया जाना चाहिए तो यह एक सेंटिमेंट भारते सेना का और यहां पर जो सकास्तों से सरत से जुड़े लोग हैं उनके बीच में निश्यत तोर पर देखने को मिल रहा है और अब जब इस ख़बर की पुरीतर से पुष्टी होने के बाद सेना की तरब से एक आधिकारिक बयान भी जारी होगा इस पूरे मामले को लेकर कितने हमारे सनी घायल में कितने शहीद हुए हैं तो यह क्योंकि हम लगाता शोयता है उनको लगता है कि इसका कोई फाइदा नहीं है चीन ये भाषा सायद नहीं समझता है उसको उसी की भाषा में जवाब देना होगा जी मंझीत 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 थोड़ी देर के लिए मैं रोकना चाहूंगी आपको चुकि समय न्यूज एजनसी एनाई की तरफ से ये खबर आ रही है कि चीन के 43 से 45 सैनिक बुरी तरह से घायल हुए है इसमें इन में बड़ी तादाद उन चीनी सैनिकों की है जो मारे गए है चीन की तरफ से अभी पुष्टी दरसल भारत में खबर चलने के बाद ही वहां से कोई पुष्टी आ रही है तो आपको बता दें पहले कि ये जो जड़प भी गए है